Rasa kitchen में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं north indian breakfast thali, जिसमें हम बनाएंगे खस्ता kachori, dahi wale aloo ki sabji और रसीले कुरकुरे jalebi. तो सबसे पहले हम jalebi बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक कप मैदा लिया है और उसमें मैंने वन टीस्पून चावल का आटा डाला है। इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और यहाँ मैंने वन टीस्पून नींबू का रस ऐड किया है और साथ ही बहुत थोड़ा सा एक चुटकी भर मैंने येलो कलर डाला है। येलो कलर आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह मिक्स करते हुए इसे हमें इसका एक बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनाना है। तो बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। इसे अच्छी तरह हाथों से दो से तीन मिनट के लिए हमें फेंट लेना है। तो इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। अब हम इस बैटर को 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तो अब हम चाशनी बनाते हैं। तो चाशनी के लिए मैंने डेढ़ कप चीनी लिया है और साथ ही मैंने एक कप पानी लिया है। अब हम दोनों चीज़ों को तब तक कुक करेंगे जब तक कि चीनी अच्छी तरह से घुल ना जाए। फ्लेम अभी मैंने हाई रखा है। अब हम इसमें वन टीस्पून नींबू का रस डाल देंगे। नींबू का रस डालने से एक तो चीनी की सारी इम्प्योरिटीज़ जो है वो ऊपर आ जाती है, तो इसे इस तरह से हम निकाल लेंगे और साथ ही जो है क्रिस्टल भी नहीं पड़ते हैं। अब इसमें मैंने वन फोर टीस्पून इलायची का पाउडर डाला है और साथ ही आठ से दस केसर के धागे भी डाल दिए हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। केसर का धागा डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। तो हम इसे आधे तार की चाशनी बनानी है। जब ये थोड़ी चिपचिपी हो जाएगी तब हम इसे ऑफ कर देंगे। बैटर को भी रेस्ट करते हुए 20 मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें एक पाउच इनो डालेंगे। ग्रीन वाला पैकेट है, आप ग्रीन वाला पैकेट ही यूज़ करें। और इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालकर इसे हमें अच्छी तरह से दो से तीन मिनट तक फेंट लेना है, ताकि हमारा बैटर जो है एकदम लाइट हो जाए। बैटर को दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह फेंट लिया है। तो यहाँ मैंने jalebi बनाने के लिए एक छोटा सा बॉटल यूज़ किया है और जिसके कैप में मैंने एक होल कर दिया है। आप चाहे तो सॉस वाली बॉटल भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें अपना बैटर को भर देंगे। और यहाँ मैंने तेल को मीडियम हॉट रखा था और इसमें हम इस तरह से jalebi को धीरे-धीरे घुमाकर उसका शेप देंगे। आप छोटी बड़ी किसी भी साइज़ की jalebi बना सकते हैं। एक बार में जितनी jalebi आ जाए उतना ही हमें बनाना है।
और ये बहुत जल्दी फ्राई भी हो जाती है। इसे फ्राई होने में दो से तीन मिनट ही लगते हैं। जब ये एक तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो इसे हम पलट देंगे और ये दोनों तरफ से जब अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए तब हम इसे निकाल लेंगे। इसका एक्सेस ऑयल हम इस तरह से निकाल लेना है और इसी तरह हम सारी जलेबियाँ बना लेंगे। यहाँ मैं एक बार थोड़ी बड़ी jalebi बना के दिखा दे रही हूँ। जब ये एक तरफ से सिक जाए तो इसे हम पलट देंगे। तो इस तरह से हम सारी अपनी जलेबियों को बना लेना है। तो यहाँ हमारी चाशनी जो थी वो भी ठंडी हो गई थी, तो इसे मैंने थोड़ा गर्म कर दिया है। अब हम इसमें एक एक करके अपनी सारी जलेबियों को डाल देंगे और इसे थर्टी सेकेंड्स तक हमें चाशनी में डुबा के रखना है ताकि ये चाशनी को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर ले। थर्टी सेकेंड्स के बाद हम इसे चाशनी से निकाल लेंगे और एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे हमें बहुत देर तक चाशनी में नहीं रखना है। हमारी क्रिस्पी रसीली jalebi बनकर बिल्कुल तैयार है। हम इसे एक तोड़ कर दिखाते हैं। देखिए कितनी क्रिस्प बनी है। तो चलिए अब हम अगले प्रोसेस की ओर चलते हैं। तो यहाँ हमें सूखा मसाला बनाना है। इसके लिए मैंने दो टेबलस्पून गोटा धनिया लिया है, एक टेबलस्पून गोटा जीरा है और एक टेबलस्पून सौंफ है। इसे हमें लो फ्लेम में हल्का रोस्ट करना है जब तक इसमें एक अच्छी खुशबू ना आने लगे। दो लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे और जब इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए और ये एरोमेटिक हो जाए तो इसे हमें दरदरा सा ग्राइंड कर लेना है। इन मसालों को हम दो तरह से कैसे यूज़ करेंगे ये हम आपको आगे बताएंगे। यहाँ मैंने तीन बॉयल्ड आलू ले लिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से हाथों से तोड़ लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें महीन नहीं करना है, कुछ-कुछ आलू के पीसेस जो हैं वो बड़े भी रहेंगे। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई को चढ़ा दिया था, उस पर मैंने दो टेबलस्पून ऑयल गरम कर लिया है और इसमें एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्चें डाली हैं, दो चुटकी हींग है और साथ ही हाफ टी स्पून मैंने इसमें जीरा ऐड किया है। जब जीरा अच्छी तरह से चटक जाए तो हम फ्लेम को लो कर देंगे। अब हम इसमें दो टीस्पून जो मसाले हमने क्रश करके रखे थे उसे डालेंगे। फ्लेम बिल्कुल हमें लो रखना है ताकि हमारे मसाले जले नहीं। अगर आपको लगे कि कढ़ाई बहुत गर्म हो गई है तो आप फ्लेम को ऑफ भी कर सकते हैं। तो इसे थर्टी सेकेंड तक हम रोस्ट करेंगे। अब हम इसमें वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब हमने आलू को जो बॉईल करके आलू रखा था उसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से एक बार चला लेंगे। फ्लेम हमने मीडियम ही रखा है। आलू को हमें लगभग दो मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई करना है। मसाले आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं तो अब हम इसमें वन फोर टीस्पून काला नमक डालेंगे और साथ ही स्वादानुसार नमक डाल देंगे। अच्छी तरह से एक बार चला लेंगे। अब हमें फ्लेम को एकदम लो कर देना है। यहाँ मैंने हाफ कप फेटी हुई दही ली है और इसे इसमें हम डाल देंगे। फ्लेम लो ही रखेंगे ताकि दही जो है वो फटे नहीं और इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं और इसे अच्छी तरह से हम चला लेते हैं। जब तक इसमें एक बॉयल ना आ जाए, इसे हमें चलाते रहना है। सब्जी में बॉयल आ गया है तो इसमें हम हाफ कप पानी और डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये सब्ज़ी खाने में बहुत बहुत ही टेस्टी बनती है। अब हम ऊपर से थोड़ा सा इसमें गरम मसाला लगभग मैंने वन फोर टी स्पून डाला है और हाफ टी स्पून कसूरी मेथी डालेंगे। अब हम इसे कवर करके दो मिनट तक इसे हमें कुक करना है। फ्लेम हमें लो कर देना है। तो दो मिनट हो गए हैं तो कवर हटा के हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी जैसी चाहे वैसे रख सकते हैं। आप इसमें और भी पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ऊपर से धनिया पत्ता डाल दिया है। तो अब हम अपने खस्ता कचौरी की ओर चलते हैं। तो यहाँ मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है और इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और हाफ टी स्पून अजवाइन को अच्छी तरह से हाथों से क्रश करके हम इसमें डाल देंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब मोयन के लिए यहाँ मैंने दो टेबल स्पून इसमें ऑयल डाला है और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे हम बाइंड करके देख लेते हैं। तो ये बाइंड नहीं हो रही है तो हम इसमें वन टेबल स्पून ऑयल और डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तब ये अच्छी तरह से बाइंड हो रहे हैं तो हमारा मोयन जो है वो बिल्कुल सही है। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हमें एक स्टिफ डो बनाना है। तो पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे, एक बार में बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे।
तो हमारा डो भी बनकर रेडी हो गया है। हमें इसी तरह का स्टिफ डो चाहिए। तो इसे अब हम ढक कर 20 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तो यहाँ मैंने स्टफिंग के लिए थ्री फोर्थ कप चने का सत्तू लिया है। इसमें काला नमक, थोड़ा सा नमक और साथ ही हमने जो मसाले रोस्ट करके लिए थे उसे हम दो टीस्पून इसमें डाल देंगे। तो इन मसालों को हमने सब्जी में भी यूज़ किया था और स्टफिंग में भी वही मसाले हमें यूज़ करना है। यहाँ मैंने वन फोर टी स्पून गरम मसाला और साथ ही वन फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाला है और हाफ़ टी स्पून मैंने कलौंजी भी डाली है। दो चुटकी इसमें हींग डालेंगे और साथ ही मैंने यहाँ वन टीस्पून अचार का मसाला डाला है। आप चाहे तो नींबू का रस या फिर अमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है और साथ ही इसमें हमें थोड़े से पानी के छींटे डालने हैं, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। थोड़ा सा पानी का छींटा डालेंगे ताकि इसमें एक बाइंडिंग आ जाए। इस तरह से हमने अपनी स्टफिंग बना ली है, अच्छी तरह से बाइंड भी हो रहे हैं। यहाँ हमारा डो भी अच्छी तरह से सेट हो गया है, तो इसे अच्छी तरह से एक बार हम मसल लेते हैं और हमें इसकी छोटी-छोटी लोई बना लेनी है। तो अब हम एक लोई लेंगे और इसे हाथों से अच्छी तरह से हमें इसे चिकना कर लेना है और इसे हम एक कटोरी का शेप देंगे। और साथ ही हमने जो सत्तू की स्टफिंग तैयार की है उसे हम इसमें फिल करेंगे। तो उसका एक ऐसा हम गोला बना लेंगे और इसे अच्छी तरह से इसके अंदर डालकर इसे अंदर की तरफ हमें प्रेस करना है और सारे किनारों को पकड़ के ऊपर की तरफ ला के इसे हम अच्छी तरह से घुमा के सील कर देंगे। इसी तरह से हम सारी स्टफिंग कर लेंगे। तो यहाँ मैंने रोलिंग सरफेस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है ताकि हमारा डो जो है इसमें चिपके नहीं, और साथ ही मैंने रोलिंग पिन पर भी थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। अब एक लोई को लेंगे और इसे अच्छी तरह से फ्लैट कर लेंगे। अब हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से इसे हमें बेलना है और इसे बहुत ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है। तो बस इसे हम इतना ही बेलेंगे। तो इसी तरह से हम सारी कचौरियों को बेल लेंगे। इन कचौरियों को फ्राई करने के लिए हमें ऑयल मीडियम हॉट चाहिए। तो यहाँ मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था, तो इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा सा मैदा मैंने इसमें डाल के देखा है, तो देखिए धीरे धीरे ऊपर की ओर आ रहे हैं, मतलब हमारा ऑयल जो है मीडियम हॉट है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट टेम्परेचर है हमारी कचौरियों को फ्राई करने के लिए। तो इसमें एक एक करके हम जितनी कचौरी एक बार में आ रही है उतना डाल देंगे और इसे धीरे धीरे हम फ्राई होने के लिए रख देंगे। टेम्परेचर हमारा लो टू मीडियम ही रहेगा।
तो जैसे जैसे ये कचौरियाँ जो है फ्राई होगी, ये धीरे धीरे ऊपर की ओर आ जाएगी और धीरे धीरे ये फूल भी जाएगी। तो देखिए काफ़ी अच्छी तरह से फूल गई है। तो इसी तरह इसे हमें उलट पुलट के अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है। तो ये अच्छा इसमें एक गोल्डन कलर आ गया है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं।
तो चलिए इन गर्मा गर्म खस्ता कचौरी को aloo ki sabji और jalebi के साथ सर्व करते हैं। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी ये बहुत पसंद आएगी। आपको मेरी ये नाश्ते की थाली कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो जल्द ही मिलूँगी फिर से एक नए रेसिपी के साथ। Till then good bye, take care.